कराहल सिद्ध बाबा स्थान पर विगत 20 वर्षों से हरसो लास के साथ विराज रहे गजानन महराज कबर कराहल से है जहां कराहल के वॉर्ट कृमांग पांच में अस्तित शिरी सिद्ध महराज मंदिर पर महले वास्यू द्वारा प्रतिवर्ष गड़पती महराज की मूर्ती विराजित की जाती है गड़ेश उत्सव के समारों में सुंदर पांडाल सजा कर श्री गड़ेश जी की मंगल महारती की गई और प्रशाद वित्रन किया गया देरुरात्री तक भजन संद्या का योजन रखा गया भगवान श्री गड़ेश के उत्सव में सारा करहल नगर भक्ती के रंग में डूब जाता है कई जगा गड़पती बप्पा के स्वागदवार बनाये जाते हैं जह सिद्वाबाद जी के मंदिल प्रकड़ेश जी की मूर्की स्थापना की गई है काफी लंबे समें से लेक्ष दिया है तो मूर्की स्थापना की जा रही है बाहर करता हूँ हम मिलके जाने का क्या आयोजन रहते हैं क्या तईयर अलती इस जीसर क्या नाम है अपर सबी महले वाले मिल करके बड़े ही दूमदाम के साथ करे सुक्तक्तों मनाते हैं और जैसा की लगवक्ते 20 वर्सों से हम इस आयोजन के सपलता पूपत मनाते आ रहे हैं और सभी महले वासी पूर्ण तन मन धनते अपना सहयोग करते हैं और भगवान जिद्धी सिद्धी के दाता बुद्धी के दाता गड़े ही का उत्सव बड़े ही धूमदाम से मनाते आ रहे हैं ऐसे ही धर्मिक आयोजन हर जगे पर होने चाहिए जिससे सुनातन धर्म का और हमारे भगवान गड़े सिद्धी का प्रचार प्रसार समष्त गुनिया में फैले और बुद्धी के दाता गड़े स्फम पूज है और इनकी पूजा जगे जगे होनी चाहिए जहां हम आई हमने देखा है कि पूरे कराल में गड़िशी की पित्माओं का बढ़ाई अनावरा निया किया जाता है बहुत अच्छी बात है नो ने कहिए कि सनातर द्रम के संस्केटी को कर बचा के रखना है तो ऐसे आजन लगा दा रोते ही रहने चाहिए अच्छी सजाई गई है कैसा लगता है यहां पर क्या होता है और क्या है कैसा है यहां मैसुस होता है तो मैं आठ दर्थ दन के लिए तो यहां पर आर्थी करवाते हो